Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत के पहले aqua park के बारे में, जो Arunachal Pradesh में बनने जा रहा है। Arunachal Pradesh के मत्स्य मंत्रालय ने घोषणा की है कि पूर्वोत्तर भारत में भारत का पहला fish museum Arunachal Pradesh में बनाया जाएगा। fish museum भारत के पहले aqua park का हिस्सा होगा, जिसे केंद्र सरकार द्वारा मंजूरी दे दी गई है। पार्क Arunachal Pradesh के निचले सुबनसिरी जिले के Tarin में स्थापित किया जाएगा। तीन साल पहले प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने नीली क्रांति लाने के लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत प्रत्येक राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के लिए एक एकीकृत aqua park की घोषणा की थी। देश के पहले fish museum के बारे में अगर विस्तार से बात करें तो fish museum एकीकृत aqua park का हिस्सा होगा, जिसे केंद्रीय मत्स्य पालन मंत्रालय द्वारा स्वीकृत किया गया है। भारत सरकार ने निचले सुबनसिरी जिले के Tarin में Arunachal Pradesh में भारत के पहले aqua park की स्थापना के लिए अपनी मंजूरी दे दी है। मौजूदा ट्रेन फिश फार्म जो उच्च ऊंचाई वाले बुल्ला गांव में स्थित है, को एकीकृत aqua park के रूप में अपग्रेड किया जाएगा, जहां पूर्वोत्तर का पहला fish museum बनाया जाएगा। Arunachal Pradesh में fish museum में राज्य की सभी प्रकार की मछली प्रजातियां होंगी। यह मछुआरों के लिए एक प्रशिक्षण केंद्र के रूप में भी काम करेगा। इसके लिए पहली किश्त के रूप में लगभग 43 करोड़ रुपए मंजूर किए गए थे। इस परियोजना पर विशेषज्ञ मार्गदर्शन लेने के लिए दो बार हैदराबाद स्थित राष्ट्रीय मत्स्य विभाग बोर्ड के पास भी गए थे, जो मूल रूप से 100 करोड़ रुपए के लिए प्रस्तावित था। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के सीएसएस घटक के तहत महत्वाकांक्षी परियोजना को मंजूरी दी गई है। इसकी कुल लागत 50 करोड़ और सेंट्रल की हिस्सेदारी लगभग 45 करोड़ रुपए है। Arunachal Pradesh में भारत के पहले aqua park के लिए मंजूरी संबंधित अधिकारियों द्वारा उचित जांच के बाद ही दी गई है। अब हम बात करेंगे प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के बारे में। केंद्र सरकार की प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का उद्देश्य मत्स्य पालन मूल्य श्रृंखला, उत्पादकता और प्रौद्योगिकी की गुणवत्ता, विपणन और कटाई के बाद के बुनियादी ढांचे में महत्वपूर्ण अंतराल को दूर करना है।
इसका उद्देश्य है मूल्य श्रृंखला को आधुनिक बनाना और मजबूत करना, एक मजबूत मत्स्य पालन प्रबंधन ढांचा स्थापित करना और पता लगाने की क्षमता को बढ़ाना है। साथ ही साथ मत्स्य पालन और मछली किसानों के सामाजिक आर्थिक कल्याण को सुनिश्चित करना है। इसके साथ ही हमारा आज का टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.